Hello student, once again you are most welcome in this class in which I am going to teach you workbook of mathematics class 5 and lesson is 11 percentage. Percentage means प्रतिशत। आज की क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं कि प्रतिशत का क्या मतलब होता है और कैसे उसके क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। तो ये workbook के क्वेश्चन है, आपको बहुत थोड़ी हिंट में ही ये समझ में आ जाएंगे। तो फर्स्ट में लिखा हुआ लुक एंड अंडरस्टैंड, मतलब देखिएगा और समझिएगा। देखिए यहाँ पर ये छोटे छोटे स्क्वायर बने हैं, अगर इनको आप गिनती करेंगे तो ये हंड्रेड निकलेंगे जाके। और percentage का मतलब हंड्रेड से ही होता है, यानी जो भी आपने हंड्रेड से लिया है वही percentage कहा जाता है। पर माने प्रत, सेंट माने सौ ही होता है। यानी आप इस प्रकार से भी इसको समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिएगा कि आपके पास हंड्रेड रुपये हैं, हंड्रेड से ही बात करेंगे, हंड्रेड है, अगर आपने ट्वेंटी रुपीज़ को इसमें से खर्च कर दिया तो आपसे ये पूछा जाए कि आपने कितने खर्च किए, तो सीधी सी बात है आपने सौ हंड्रेड रुपीज़ थे उसमें से ट्वेंटी खर्च किए। तो इसी चीज़ को हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं ट्वेंटी परसेंट। अगर हंड्रेड से ही बात की जा रही है तो आपके लिए percentage में चेंज करना बहुत आसान है, लेकिन जब आपके पास अमाउंट ज़्यादा हो तब आप कुछ पैसे खर्च करें, फिर आप percentage में कैसे बताएंगे। मान लीजिए आपने, आपके पास फाइव हंड्रेड रुपीज़ थे, तब आपने ट्वेंटी रुपीज़ खर्च किए, तो इसका क्या मतलब है। अब इसे percentage में कैसे खर्च किए। Percentage का अब यहाँ ये मतलब है कि प्रत्येक सौ में से आपने कितने रुपए खर्च किए। अब अगर फाइव हंड्रेड रुपीज़ हमारे पास है तो हंड्रेड हंड्रेड के कितने नोट होंगे, तो इस प्रकार से हंड्रेड हंड्रेड के आपके पास फाइव नोट होंगे। अगर आप इनको नोट में चेंज करेंगे हंड्रेड के में तो आपके पास फाइव, फाइव नोट होंगे। ये भी हंड्रेड का है, ये भी हंड्रेड का है, इस प्रकार से ये हंड्रेड के पाँच नोट हो जाएंगे। अब आप देखिएगा प्रत्येक नोट से आप कितने रुपए खर्च कर रहे हैं। इसमें से आपने चार रुपये खर्च किए, इसमें से चार किए, इसमें से किए, इसमें से किए और इसमें से किए। अब आप इनका सबका एडिशन करेंगे तो ये कितने हो जाएंगे जाके ट्वेंटी। इस प्रकार से ये ट्वेंटी, यानी प्रत्येक हंड्रेड के नोट से आप खर्च कितना कर रहे हैं, फोर रुपीज़। प्रत्येक हंड्रेड से आप फोर रुपीज़ खर्च करें तब जाके आप ट्वेंटी रुपीज़ खर्च करें। इसी चीज़ को अगर हम percentage में कन्वर्ट करना चाहेंगे तो कहा जाएगा कि हमने फोर परसेंट रुपये खर्च किए, ये इसका मतलब था। जब हंड्रेड की बात करेंगे तो सीधा सीधा देखो हमने कोई कुछ भी नहीं कहा तो ट्वेंटी हो गया, लेकिन जब हमारे पास फाइव हंड्रेड रुपीज़ थी और ट्वेंटी रुपीज़ उसमें से खर्च किए तो कितने percentage किए, तो ये हम क्या लेकर के जाएंगे कि सौ के पास लेके जाएंगे। अगर हम हर प्रत्येक सौ से खर्च करना निकाल खर्चा निकालते तो क्या होता। अब ये तो इस प्रकार से हो गया, आपने समझ पाया होगा कि इसका क्या मतलब है कि percentage का मतलब हंड्रेड से होता। अब डायरेक्टली अगर इसी चीज़ को हमें सॉल्व करके बताना हो तो क्या करेंगे, हमारे पास कितने रुपए थे फाइव हंड्रेड, कितने खर्च किए ट्वेंटी। जब हमारे पास फाइव हंड्रेड रुपीज़ थी तो हमने ट्वेंटी खर्च किए। अगर हमारे पास हंड्रेड होते तो हम कितने खर्च करते, हमसे ये पूछा जा रहा है। इसी रेशियो में जब हमारे पास ज़्यादा थे ज़्यादा खर्च किए, कम होते तो कम खर्च करते। अब इसको सॉल्व कर लीजिएगा, ये टू जीरो से टू जीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे और फाइव से ट्वेंटी डिवाइड करेंगे फोर, आपका आ गया ये फोर परसेंट। अगर हमारे पास सौ का नोट ही होता और इसी रेशियो में खर्च करना होता तो हम चार रुपये जाके खर्च करते। तो अब आप देखिएगा, अगर हमको percentage फाइंड करनी हो तो हंड्रेड से आप मल्टीप्लाई करेंगे और percentage को अगर हमें हटाना हो किसी चीज़ का, जैसे ये फोर percentage ही है और इसे फ्रैक्शन में अगर चेंज करना हो तो फोर अपॉन हंड्रेड लिख देंगे। सॉल्व कर लेंगे, ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा फिफ्टी, यानी और ये हो जाएगा फिर टू से कैंसिल कर दो, वन या टू और ये twenty five, that is one upon twenty five. ये percentage में चेंज हो गया, वो उसमें फ्रैक्शन में। तो किसी रेशियो को जैसे अभी हमारे पास क्या है, जैसे ये फोर परसेंट है, इसे ही लिख सकते हैं वन अपॉन ट्वेंटी फाइव और इसी को लिख सकते हैं हम वन रेशियो ट्वेंटी फाइव। ठीक, तो इसी चीज़ को हम कई तरीके से कन्वर्ट कर सकते हैं। वन रेशियो ट्वेंटी फाइव का भी वही मतलब है, वन अपॉन ट्वेंटी फाइव का भी वही मतलब है और फोर परसेंट का भी वही मतलब है। तो सेम मीनिंग है सभी के। तो इस प्रकार से percentage की कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन हम आज सीखने वाले। आप चलते समझते हैं बुक। अब यहाँ पर ये स्मॉल स्क्वायर जो गिवन है आपको हंड्रेड है गिनती में। अब हंड्रेड में से हमने वन को शेडेड किया है तो सीधी सी बात हंड्रेड ही है, तो कोई कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं, सीधा वन परसेंट हो गया। यहाँ भी हंड्रेड, हंड्रेड में से हमने टेन पार्ट शेडेड किए तो टेन परसेंट हो गया। यहाँ भी आपके पास हंड्रेड है और आपने शेडेड की है नाइन्टी तो नाइन्टी परसेंट हो गया। तो फिर अनशेडेड की percentage अगर आपसे पूछी जाए तो क्या करेंगे, यहाँ पर अनशेडेड की percentage आएगी नाइन्टी नाइन परसेंट अगर आपसे पूछी जाए तो। यहाँ पर अनशेडेड की कितनी हो जाएगी नाइन्टी परसेंट और यहाँ पर अनशेडेड मतलब ये, ये कितने बचे टेन, तो ये हो जाएंगे हमारे टेन परसेंट। अगर शेडेड नाइन्टी परसेंट है तो अनशेडेड टेन परसेंट, एडिशन करेंगे तो हंड्रेड ही आएगा। यहाँ पर हमने देखो टोटल हंड्रेड यानी सभी जितने भी स्मॉल स्क्वायर्स थे सबको हमने शेडेड किया तो ये हो गया हमारा डायरेक्टली हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ पर ये वन टू थ्री फोर क्वेश्चन उन्होंने किए थे। अब आपको करने के लिए क्वेश्चन दिए जा रहे उन्हें हुआ find the percentage of the coloured part. आपसे कलर्ड पार्ट की percentage पूछी जा रही है, शेडेड रीजन की पूछी जा रही है, अनशेडेड की नहीं पूछी जा रही। अगर अनशेडेड की भी पूछी जाए तो शेडेड की कितनी है इसकी देखिएगा one two three four five six seven eight, और ये टोटल अगर स्मॉल स्क्वायर्स की आप काउंटिंग करेंगे तो हंड्रेड निकलेंगे। तो हंड्रेड में से जब हमने एट को शेडेड किया है, एट को कलर किया तो सीधी percentage हो गई एट। अगर आपसे अनशेडेड की पूछी जाती है तो हंड्रेड से एट को कम कर देंगे तो ये आ जाएगा नाइन्टी टू परसेंट। वो आ गई आपकी अनकलर्ड यानी अनशेडेड रीजन की। तो हमसे शेडेड की पूछी जा रही है। यहाँ पर गिनिएगा, ये देखो ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen, इन द सेम वे यहाँ पे देखो ये टेन टेन की तीन लाइन है इसमें, वन टू थ्री फोर, यानी फोर्टी तो ये हो गई, forty one, forty two, forty three, forty four. तो यहाँ पर हमने जो कलर पार्ट किए फोर्टी फोर किए, और यहाँ पर भी आप गिन सकते हैं हंड्रेड में से अनसाइडेड को कम कर दो वन टू थ्री, यानी थर्टी कम कर देंगे सेवेंटी बचेंगे। या आप गिन लीजिएगा one two three four five six seven, seven into ten seventy. तो सेवेंटी परसेंट जो इसका रीजन है वो हमने कलर किया हुआ है। नेक्स्ट समझते हैं squares according to the given percentage.
कलर
अब यहाँ पर कलर करने के लिए कहा जा रहा है, देखो ये गिनती है इनकी हम करेंगे तो हंड्रेड निकलेंगे, हंड्रेड में से वो करें two percent, two percent means केवल दो आप इसमें से कोई कलर कर दीजिएगा तो ये टू परसेंट हो जाएंगे। इसमें से फिफ्टीन कर दीजिएगा तो टेन तो आपको ये कंप्लीट करने पड़ेंगे, एक लाइन कंप्लीट कर दीजिएगा इस प्रकार से, आपने पेंसिल से कर सकते हो। फाइव और कर दीजिएगा, वन टू थ्री फोर और फाइव, ये फिफ्टीन परसेंट इसका भाग जो है कलर्ड हो गया है। इसी प्रकार से और भी है तो इसको आप स्वयं कर पाओगे। इसमें हंड्रेड में से थर्टी सेवन को आप कलर करेंगे तो थर्टी सेवन के लिए थ्री लाइन्स कंप्लीट कर देंगे। जैसे मान लीजिए वन टू थ्री कंप्लीट होगी, इसमें से आप सेवन गिन लेंगे, यहाँ पर सिक्स लाइन कंप्लीट कर देंगे, एट टू सेवन्थ लाइन में से आप काउंट करके कलर कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन समझते हैं। नेक्स्ट है find the percentage of and fill in the blanks. यहाँ percentage देखो आउट ऑफ हंड्रेड ही कहा गया था, आपको कोई कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। जब हंड्रेड से ही हम चीज़ को ले रहे हैं तो हमारा वही percentage में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे सिक्स आउट ऑफ हंड्रेड, यानी आप मान लीजिए आपके पास सौ रुपये थे, आपने छः खर्च किए तो सीधा सीधा सिक्स परसेंट ही खर्च किया। आपने हंड्रेड से फाइव किए तो फाइव परसेंट, आपने हंड्रेड से थर्टी एट किए तो थर्टी एट परसेंट, और आपने हंड्रेड से एट्टी नाइन किए तो eighty nine percent. In the same way next हंड्रेड से नाइन्टी एट किए हैं तो सीधा सीधा नाइन्टी एट परसेंट, या हंड्रेड से आपने फिफ्टी फोर किए तो ये फिफ्टी फोर परसेंट, और यहाँ पर हंड्रेड से आपने थर्टीन किए तो थर्टीन परसेंट।
यहाँ पर आप है।
जब हंड्रेड की बात करें तो कोई कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं, जो आपने खर्च किया वही percentage में कन्वर्ट किया जा सकता है। यहाँ पर next question, understand and convert percentage number into simple fraction. जो आपको percentage ये गिवन है इन्हें सिंपल फ्रैक्शन में हमें चेंज करना है। तो देखिएगा बेहद ही सिंपल तरीके से इनको किया जा सकता है। देखो टेन परसेंट था तो अभी हमने क्या कहा, तो percentage को निकालने के लिए यानी percentage में चेंज करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, और परसेंट को रिमूव करने के लिए यानी percentage को हटाने के लिए हम टेन से डिवाइड करते हैं। बस ये टेन अपॉन हंड्रेड ये फ्रैक्शन होगी। चाहो तो इसको सॉल्व कर लीजिए अगर सॉल्व हो रही है तो। यहाँ पर फोर्टी परसेंट को हम लिख सकते हैं फोर्टी अपॉन हंड्रेड, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगी, टू से फोर टू टाइम्स, टू टू से ten five times, that is five upon two upon five, ये फ्रैक्शन बन गई आपकी। सिक्सटी को हम लिख सकते हैं सीधा सीधा सिक्सटी अपॉन हंड्रेड। अब एक ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास बचेगा सिक्स अपॉन टेन। ये टू से फिर कनेक्ट कैंसिल हो रहा है, टू थ्री या सिक्स, टू फाइव या टेन। फाइनली ये हो गया हमारा three upon ten. In the same way thirty five को क्या लिख सकते हैं, थर्टी फाइव अपॉन हंड्रेड। अब ये नंबर फाइव से डिविजिबल है, न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर दोनों ही फाइव से डिविजिबल हैं, तो फाइव सेवन या थर्टी फाइव और twenty five hundred, twenty five five are hundred, यानी बीस पच्चीस सौ, that is seven upon twenty. In the same में देखो यहाँ पर एट पॉइंट टू फाइव हमको गिवन है, तो it can be written as eight point two five upon percentage को हटाने के लिए हमें पहले हंड्रेड ही लिखना है। आप देखिएगा इसमें क्या कर सकते हैं हम, क्योंकि हमें फ्रैक्शन में चेंज करना है, फ्रैक्शन में डेसिमल नहीं रहता, तो डेसिमल को हटाने के लिए हम क्या करें, डेसिमल के बाद कितने पॉइंट हैं, टू, मतलब टू डिजिट हैं, तो टू डिजिट अगर तो यह सीधा ये करेगा, हमने ये हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया इसके पॉइंट को रिमूव करने के लिए, तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई जो हमने न्यूमिनेटर में किया है तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई हमें डिनोमिनेटर में भी करना पड़ेगा। तो फाइनली ये क्या हो जाएगा, twenty five eight hundred twenty five upon ten thousand हो जाएगा, क्योंकि ये दो जीरो चले जाएंगे इसको पॉइंट को रिमूव करने में। अब देखिएगा इसको और सॉल्व करिएगा, फाइव से ये डिविजिबल है नंबर, तो फाइव से कैंसिल आउट करिएगा, फाइव बन जा फाइव, यहाँ बच गया थ्री, थर्टी टू हो गया, फाइव सिक्स या थर्टी टू, थर्टी, फिर टू बच गया, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, और ये हो जाएगा आपका फाइव टू या टेन, यानी ट्वेंटी टू थाउजेंड। अभी भी नंबर ये फाइव से डिविजिबल है, तो फाइव थ्री या फिफ्टीन, फाइव थ्री या फिफ्टीन, और ये आ गया फाइव फोर या, दैट इज फाइनली आ गया हमारा thirty three upon four hundred. तो जब तक कैंसिल होगा आपको करना पड़ेगा। इन द सेम में यहाँ पर भी गिवन है, हमें इसको लिख सकते हैं it can be written eighteen point two upon hundred. अब यहाँ पर देखिएगा पॉइंट के बाद वन डिजिट है, तो हम इसमें टेन का मल्टीप्लाई करेंगे इस पॉइंट को रिमूव करने के लिए। फाइनली ये वाला जीरो तो इस पॉइंट को रिमूव करने में कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वन हंड्रेड एट्टी टू, और ये ten multiply by hundred that is one thousand. ये नंबर टू से डिविजिबल है, तो ये हो जाएगा आपका नाइन दैट इज़ नाइन्टी वन, और टू फाइव या टेन दैट इज़ फाइव हंड्रेड. तो ये हो गया हमारा ninety one upon five hundred. अब इससे आगे इसको कटिंग नहीं कर सकते हैं, तो यही इसकी फ्रैक्शन फाइनली रहेगी। तो आपने समझ पाया होगा किस प्रकार से percentage के नंबर को हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है understand and change the fraction into percent. अब यहाँ पर देखो तुरंत जो लास्ट क्वेश्चन अभी हमने कराया था उसका एकदम रिवर्स है। वहाँ हमने percentage को फ्रैक्शन में चेंज किया और यहाँ पर आपको फ्रैक्शन गिवन है वापस percentage में चेंज करना है। तो देखिएगा हमें करना क्या होता है, देखो यहाँ पर वन अपॉन फाइव है, तो वन अपॉन फाइव का मतलब ये है कि आपके पास जब पाँच रुपये थे तो आपने एक रुपया को खर्च किया।
ये तो हो सकता है। ये जो होता है नंबर, ये टोटल अमाउंट होता है जो आपके पॉकेट में है, ऐसे मान के चलिएगा। और ये अमाउंट वो होता है जो आप खर्च करना चाहते हैं, आपने खर्च कर लिया। तो जो आपके पास पाँच रुपये थे तभी तो आपने एक खर्च किया। अगर आपके पास हंड्रेड होते तो आप कितने खर्च करते, केवल आपको ये तो बताना था। हमने क्या समझा आपको, अगर percentage आपको फाइंड करनी है तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई और percentage को आपको रिमूव करना है तो हंड्रेड से डिवाइड डिवाइड करना। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सीधा सीधा हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। या ये कहिएगा कि फाइव में किसका मल्टीप्लाई करना है कि हंड्रेड हो जाए। सीधी सी बात है, आपके पास दो ऑप्शन है। देखो एक तो ये है कि one upon five multiply by hundred, क्योंकि हमें percentage फाइंड करनी है तो हमने हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया। तो हंड्रेड की टी में फाइव की टेबल जाएगी ट्वेंटी टाइम्स, फाइनली ये हो गया ट्वेंटी परसेंट। एक तो ये तरीका आपका है, ये सबसे सिंपल है कि हमें percentage फाइंड करने के लिए हंड्रेड का मल्टीप्लाई करना है। दूसरा ये तरीका है कि आपके पास वन अपॉन फाइव था, यहाँ पर हमको हंड्रेड करना है तो किसका मल्टीप्लाई करें, यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दीजिएगा आप ट्वेंटी का, यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिएगा आप ट्वेंटी का, फाइनली हो गया ट्वेंटी वन या ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव ज़ार हंड्रेड। देखो वही चीज़ सेम निकल के आ गई, हंड्रेड में से आप ट्वेंटी को खर्च कर रहे हैं तो सीधा सीधा आप ट्वेंटी परसेंट ही तो खर्च कर रहे हैं। ये दो तरीके आपके percentage फाइंड करने के रहेंगे, यानी फ्रैक्शन को percentage में कन्वर्ट करने के ये दो तरीके आपके रहेंगे, जो आपको सूटेबल लगता है वो वो कर सकते हैं। इन द सेम में आप यहाँ पे देखिएगा कि थ्री अपॉन फोर है तो three upon four multiply by hundred, hundred में फोर की टेबल ट्वेंटी फाइव टाइम्स जाएगी और twenty five three are seventy five, ये हो गया हमारा सेवेंटी फाइव परसेंट। सेकेंड मेथड ये रहेगा कि थ्री अपॉन फोर है, अब फोर में किसका मल्टीप्लाई कर देंगे, ये हंड्रेड बन जाए, दैट इज ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, तो ये हो जाएगा हमारा न्यूमिनेटर हो जाएगा सेवेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव फोर ज़ार हंड्रेड। तो हंड्रेड से सीधा सीधा सेवेंटी फाइव जब हम खर्च कर रहे हैं, इसका मतलब है कि सेवेंटी फाइव परसेंट ही खर्च कर रहे हैं। यहाँ पे देखिएगा सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव है, सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव, तो percentage में चेंज करने के लिए हमने कहा हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ट्वेंटी फाइव की टेबल हंड्रेड में फोर टाइम्स जाती है, फोर सेवन are twenty eight percent. दूसरा मेथड ये रहेगा कि हमारे पास सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव है, यहाँ किसका मल्टीप्लाई कर दें कि हंड्रेड हो जाए, तो सीधी सी बात है हम फोर का मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये हो जाएगा सेवन फोर या ट्वेंटी एट और ये ट्वेंटी फाइव फोर या हंड्रेड। तो हंड्रेड से जब ट्वेंटी एट को हम खर्च कर रहे हैं तो सीधी सी बात है ट्वेंटी एट ही खर्च, ट्वेंटी एट परसेंट को खर्च कर रहे हैं। इसी प्रकार से नेक्स्ट टू क्वेश्चन जो बचे हुए हैं, आशा करता हूँ आप इनको स्वयं करेंगे इन द सेम वे, तो ये आपके लिए स्वयं के लिए रहेंगे। समझते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ा बड़ा चैप्टर होगा और इसमें सभी टाइप के क्वेश्चन आपके percentage से रिलेटेड होंगे। अब देखिएगा फ्रैक्शन को हम किस प्रकार से percentage में चेंज करेंगे। यहाँ भी हम आपको दो मेथड से बताने की कोशिश करेंगे। देखो एक तो ये है कि यहाँ उन्होंने थ्री हमने कहा percentage में चेंज करने के लिए हमें हंड्रेड करना है, तो ये तो पॉइंट थ्री उन्होंने हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया, हंड्रेड से डिवाइड कर दिया। अब इस हंड्रेड का मल्टीप्लाई तो इसके साथ करके सॉल्व करेंगे, लेकिन जो अपॉन वाला हंड्रेड है इसको आप टच नहीं करेंगे क्योंकि उसको हमें रखना होगा जिंदा, तभी हम बता पाएंगे क्या percentage बनती है। तो एक तो उन्होंने इस तरीके से किया। अभी देखिएगा आप ऐसे भी कर सकते हैं, पॉइंट फाइव है, पॉइंट फाइव को लिख सकते हैं, पॉइंट के बाद one digit, that is it can be written is five upon ten, यानी फाइव अपॉन टेन हमारे पास है। हमने पहले क्या किया है कि प-, जो डेसिमल फ्रैक्शन है उसको हमने फ्रैक्शन में चेंज किया। अब हम यहाँ पर चाहते हैं हंड्रेड हो जाए तो किसका मल्टीप्लाई कर दें, इसमें सीधा सीधा हम टेन का मल्टीप्लाई कर दें तो ये हंड्रेड हो जाएगा, that is ये हो जाएगा फिफ्टी और ये हो गया हंड्रेड, फिफ्टी अपॉन हंड्रेड यानी हंड्रेड से हम पचास रुपये खर्च करें तो हन-, सीधी सी बात है पचास परसेंट ही खर्च कर रहे हैं। एक तरीका ये था। दूसरा तरीका ये जो ये स्वयं बता रहे कि हमारे पास पॉइंट फाइव है, हमने हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया और हंड्रेड से ही डिवाइड किया, तो जो मल्टीप्लाई वाला हंड्रेड है वो तो फाइव के साथ मल्टीप्लिकेशन में जाएगा, यानी सौ पंचे पाँच सौ हो जाएंगे सीधे सीधे। लेकिन आफ्टर वन डिजिट पॉइंट लगा हुआ तो हमको भी पॉइंट लगाना पड़ेगा और अपॉन हंड्रेड है ये देखो hundred up fifty upon hundred that is finally हो गया हमारा फिफ्टी हंड्रेड। तो जो मेथड आपको सही लगता वो करिएगा, ये ज़्यादा आसान। इसी प्रकार से और क्वेश्चन पॉइंट नाइन है तो that is it can be written as nine upon ten, point के बाद वन डिजिट है तो एक जीरो वन के साथ रहेगा। अब हमने यहाँ भी टेन का मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ भी टेन का कर दिया, तो ये हंड्रेड बन जाएंगे, that is ये हो जाएगा, हो जाएगा हमारा नाइन्टी अपॉन हंड्रेड। जब नाइन हंड्रेड से सीधा सीधा नाइन्टी को खर्च किया जा रहा है तो नाइन्टी परसेंट ही खर्च किया जा रहा है। इसी प्रकार से हम यहाँ भी करेंगे कैसे कि पॉइंट नाइन तो रहने ही देंगे, हम क्या करेंगे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया और हंड्रेड से डिवाइड कर दिया, तो जो अपॉन वाला हंड्रेड है ये रहेगा एज it जैसा है वैसा, इसके साथ इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएंगे नाइन हंड्रेड, लेकिन पॉइंट के बाद वन डिजिट है तो हमारा भी पॉइंट के बाद वन डिजिट रहना चाहिए। तो देखो वो भी नाइन्टी अपॉन हंड्रेड ही आ गया, तो फाइनली ये भी हो गया हमारा नाइन्टी percentage यानी नाइन्टी परसेंट। यहाँ फाइव पॉइंट सेवन है तो it can be written as fifty seven, यहाँ पर पॉइंट था, पॉइंट पॉइंट को लगा के रखिएगा इस प्रकार से, और यहाँ भी पॉइंट है तो आप इतना है आपको गिवन है ये, तो यहाँ पर हम पॉइंट के बाद वन डिजिट यहाँ पर डायरेक्टली हमने ले लिया था, सही था वो, डायरेक्टली हम यहाँ भी करेंगे तो ये पॉइंट के बाद वन डिजिट हम क्या लिखेंगे फिफ्टी सेवन अपॉन पॉइंट के बाद वन डिजिट है टेन लिखेंगे, तो हंड्रेड करने के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पर टेन का मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई बाई टेन, तो ये हो जाएगा जाकर के फाइनली हमारा, हम्म, ये पॉइंट हटाने में तो ये जीरो एक आ गया तो फिफ्टी सेवन हो गया, सीधा सीधा ये fifty five hundred seventy upon हंड्रेड, यानी फाइव, फाइव कंप्लीट है, फाइव कंप्लीट मीन्स हो गया फाइव हंड्रेड, यानी ये कुल मिला के हो गया हमारा five hundred seventy percent. In the same भी आप यहाँ पर भी करेंगे। इसी प्रकार से सिक्सटीन पॉइंट फोर है, that is it can be written as sixteen और फोर लिख देंगे, लेकिन पॉइंट के बाद वन डिजिट था तो हम टेन का कर देंगे मल्टीप्लाई। ये हंड्रेड करने के लिए टेन से मल्टीप्लाई, टेन से मल्टीप्लाई, दैट ये हो गया सोलह सौ चालीस, sixteen hundred forty upon hundred, that is ये हो गया हमारा sixteen forty percent. Now in the same way you can solve question second, second last, यानी ये दोनों ही क्वेश्चन आप लास्ट वाले दोनों आप स्वयं सॉल्व करेंगे। समझते हैं नेक्स्ट आ गया understand and change percentage into deci. अब यहाँ percentage आपको गिवन है और डेसिमल फ्रैक्शन चेंज करना है। अभी जस्ट हमने जो किए थे वो डेसिमल फ्रैक्शन को percentage में चेंज किया था। अब percentage हमको गिवन है तो डेसिमल फ्रैक्शन में चेंज करना आसान है। देखिएगा ये पॉइंट फाइव है तो इसको क्या करेंगे, percentage हटाने के लिए it can be written as point five upon hundred. Percentage हमने कहा हटाइएगा तो हंड्रेड से डिवाइड कर दीजिएगा। अभी भी पॉइंट के बाद वन डिजिट है तो क्योंकि हमें चूँकि पॉइंट में ही चेंज करना है तो उस पॉइंट को हमें हटाने की कोई आवश्यकता नहीं है। हमने आपके पिछले क्लास में बताया होगा अगर जितने जीरो हैं डिवाइड कर रहे हैं तो पॉइंट लेफ्ट हैंड की तरफ जंप करेगा और मल्टीप्लाई अगर करेंगे तो पॉइंट राइट हैंड की तरफ जंप करेगा। तो हम टू जीरो से डिवाइड करने का मतलब ये हो गया कि जब टू जीरो को कैंसिल आउट करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, ये पॉइंट टू डिजिट और इधर जंप कर जाएगा, तो ये हो जाएगा जा करके zero point zero zero. Two digit jump करने के बाद फाइव तो अपनी जगह पर रहेगा ही, यानी यहाँ से आकर के ये एक जीरो दो जीरो जंप किया तो ये दो जीरो आ गए। अब इसको लिख सकते हैं फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड, तो directly two zero cancel out करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट वन फाइव। फोर्टी है, it can be written as forty upon hundred. Two zero directly cancel out करेंगे, यहाँ एक तरीके से पॉइंट यहाँ माना जाता है, यहाँ पर पॉइंट माना जाता है क्योंकि इधर कोई नंबर नहीं है तो वो उसको लिखा नहीं जाता। अगर आप लिखना चाहो तो फिफ्टीन पॉइंट जीरो, फोर्टी पॉइंट जीरो। अब हमने जब यहाँ से टू जीरो कैंसिल आउट किया तो यही point two digit left hand की तरफ जंप करके चला जाएगा, तो ये हो जाएगा zero point four. In the same way next है, ये हो जाएगा हमारा सिक्सटी एट अपॉन हंड्रेड। यहाँ भी एक तरीके से पॉइंट इस जगह पर है अभी, जैसे हम डायरेक्टली कहें पॉइंट यहाँ आ जाएगा तो वो जब पॉइंट है नहीं तो आएगा कहाँ से। हमने ये तो टू जीरो कैंसिल आउट किया तो ये पॉइंट टू डिजिट जंप करके लेफ्ट हैंड की तरफ चला जाएगा। In the same way eighty four upon hundred, यहाँ पर पॉइंट माना जाएगा, ये टू जीरो कैंसिल आउट करेंगे तो पॉइंट यहाँ पर आ जाएगा zero point eight four. In the same way next यानी लास्ट क्वेश्चन आप स्वयं करेंगे। समझते हैं अगले क्वेश्चन। अब लिखा हुआ अंडरस्टैंड समझिएगा एंड फाइंड द percentage, जो percentage को पता करिएगा। जैसे यहाँ पर देखिएगा कि आपके पास मान लीजिएगा चालीस रुपए थे और आपने नाइन्टी परसेंट को खर्च कर दिया, तो आखिर आपने कितने खर्च किए आपको बताना पड़ेगा।
नाइन्टी परसेंट का मतलब थोड़े आपके पास बचे हैं पैसे और ज़्यादा से ज़्यादा आपने खर्च कर दिए। तो ऐसी स्थिति देखो ऑफ लगा होता, ऑफ का मतलब होता मल्टीप्लाई, तो हम क्या करेंगे फोर्टी पहले लिखेंगे, ऑफ की जगह मल्टीप्लाई करके नाइन्टी अपॉन हंड्रेड लिखेंगे, क्योंकि percentage हटानी है तो हमने कहा हंड्रेड से डिवाइड करते हैं। अब इसको लिख सकते हैं एट्टी इंटू यहाँ सेवेंटी percentage लिखा, that is it can be written as seventy upon hundred. बस इसी को सॉल्व करना है। ये एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, एट सेवन जा, यानी इनका मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी सिक्स, यानी आपके पास एट्टी रुपये हैं और आपने अगर उसका सेवेंटी परसेंट खर्च कर दिया हिस्सा, तो आपके पास आपने क्या खर्च किया, आपने फिफ्टी सिक्स रुपये खर्च कर दिए। तो आपके पास बचा कितना, अगर हम यहीं से percentage में मान के चलें तो आपके पास थर्टी परसेंट बचा हुआ, एट्टी का थर्टी परसेंट निकालेंगे तो जाके निकलेगा जाके फोर्टी फोर रुपये। इन द सेम वे हमने हमारे पास थ्री हंड्रेड है और इसका हमने थर्टी थ्री percentage खर्च कर दिया है। इस प्रकार से ये तीन जीरो से ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, इनका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा नाइन्टी नाइन, यानी थ्री हंड्रेड का अगर हमने thirty percent thirty three percent खर्च किया, इसका मतलब हमने नाइन्टी नाइन रुपये उसमें से खर्च कर दिए। इसी प्रकार से यहाँ पर फाइव हंड्रेड है, फाइव हंड्रेड ये तो सिक्सटी percentage खर्च किया, हम लिखेंगे कि सिक्सटी अपॉन हंड्रेड, ये दो जीरो से हमने ये दो जीरो खर्च कर दिए और ये हो गया आपका फाइव सिक्स या थर्टी और एक जीरो ये अपनी जगह पर बरकरार रहेगा। इसका मतलब है पाँच सौ रुपये में से अगर आपने साठ परसेंट खर्च किया है तो आपने तीन सौ रुपये खर्च कर दिए, यानी आधे से थोड़ा ज़्यादा। इसी प्रकार से ये हमारे पास है six hundred forty five multiply by forty five upon hundred. अब देखो कोई जीरो से कोई जीरो कैंसिल आउट नहीं हो रहा है, तो हमें सीधी सी बात है सॉल्व करना पड़ेगा। तो देखो फाइव से कैंसिल कर दिए, फाइव नाइन और ये जब फाइव से कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा ट्वेंटी। अब फाइव से इसको भी कैंसिल कर दिए, फाइव बन जा फाइव वन बच गया फोर्टीन हो गया, फाइव टू जा टेन, फोर बच गया, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, और ये फाइव से कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा फोर। अब फोर से कोई नंबर हमारा कैंसिल नहीं हो रहा, तो हम करेंगे इनका मल्टीप्लाई, नाइन नाइन जा eighty one, carry eight nine two जा एटीन और eight twenty six carry two, nine one जा नाइन और टू इलेवन अपॉन फोर। आप इलेवन फोर से डिवाइड करके भी बता सकते हो। इन द सेम भी आप लास्ट टू क्वेश्चन स्वयं करेंगे। यहाँ आपको सॉल्व करना, बाहर percentage is thirty out of forty, ये कहा जा रहा है कि आपके पास चालीस हैं, आपने तीस खर्च कर दिए। इस प्रकार से मान के चलें आपके पास चालीस रुपये हैं और आपने उसमें से तीस रुपये खर्च किए, तो कितना percentage खर्च कर दिया ये पूछा जाएगा। ठीक, तो उन्होंने क्या किया है, इस प्रकार से किया है, लेकिन हम आपको यहाँ से बताते हैं। नेक्स्ट ये कह रहे हैं आपके पास सिक्सटी रुपीज़ हैं और आपने फिफ्टीन खर्च कर दिए। तो इसको इस प्रकार से भी किया जा सकता है। सिक्सटीन को अगर फोर्टी फोर फिफ्टीन फिफ्टीन की जगह चार हिस्सों में बांटा जा सकता है। एक फिफ्टीन ये हो गया, दूसरा फिफ्टीन ये हो गया, तीसरा फिफ्टीन ये हो गया, चौथा फिफ्टीन ये हो गया। देखिएगा ये फोर पार्ट्स में इक्वल इक्वल अगर हमने डिवाइड कर दिया, इसका मतलब है आपने ट्वेंटी फाइव percentage खर्च कर दिया। अगर आप हंड्रेड को भी मान के चलें, हंड्रेड को चार बराबर भागों में बांटेंगे तो कितना आता है, twenty five, twenty five, twenty five और ट्वेंटी फाइव। तो देखो हमने हंड्रेड को भी चार भागों में किया, फिफ्टीन को भी चार भागों में किया, इसका मतलब है हमने ट्वेंटी फाइव परसेंट पैसा अपना खर्च कर दिया। करेंगे कैसे वो देख लीजिएगा। जब हमारे पास साठ रुपये थे तो हमने खर्च किए हैं पंद्रह रुपये। जब हमारे पास साठ रुपये थे तो पंद्रह खर्च किए हैं। सीधी सी बात है, हमारे पास अगर हंड्रेड होते तो हम कितने खर्च करते। इस प्रकार से आप करें, इसको सॉल्व करेंगे वही आपका आंसर आएगा। Divided by hundred multiply by hundred, ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट हो जाएगी। थ्री टू या सिक्स होते हैं और थ्री फाइव या फिफ्टीन होते हैं। अब टू से टेन को काट दिएगा फाइव टाइम्स, कटिंग करनी आपको आनी चाहिए। फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, देखो ये आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव परसेंट। ये मौके करने का तरीका था। अब की बार आपने क्या किया कि आपके पास चार सौ रुपये थे और आपने तीन सौ रुपये खर्च किए। जब चार सौ थे तब तीन सौ खर्च किए, अगर हमारे पास सौ होते तो क्या खर्च करते उसी रेशियो में। ये टू जीरो से आपके ये टू जीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब जब फोर से आप थ्री हंड्रेड को डिवाइड करेंगे तो क्या आना चाहिए, थ्री हंड्रेड डिवाइडेड बाई फोर, तो फोर सेवन या ट्वेंटी एट, टू बच जाएगा। फोर सेवन या ट्वेंटी एट, यहाँ टू बच गया, यहाँ जीरो ट्वेंटी और फोर फाइव या ट्वेंटी, यानी आपने जो खर्च किया है वो पैसा जो खर्च किया है वो सेवेंटी फाइव परसेंट टोटल का खर्च कर दिया। यहाँ पर आपके जेब में पंद्रह सौ रुपये हैं, फिफ्टीन हंड्रेड, आपने ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ को खर्च कर दिया। जब आपके पास फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ थे और आपने ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ को खर्च कर दिया है, और अगर आपके पास हंड्रेड रुपीज़ होते तो आप कितना खर्च करते, इस चीज़ को हमें सॉल्व करके बताना है। तो ये टू जीरो से एक तरीके से हमारे ये कोई भी टू जीरो काटी, चाहे इसको काट दो चाहे इसको काट दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक, अब थ्री फाइव या फिफ्टीन और थ्री फोर या ट्वेल्व, यानी फोर हंड्रेड ये बच गया। कुल मिला के हमारे पास बचा हुआ है four hundred upon five. Five से फिर कैंसिल आउट कर दो, फाइव एट या एट्टी, फाइव एट या फोर्टी, एक जीरो ये बच गया, दैट इज़ एट्टी परसेंट हमने अपना पूरा अमाउंट खर्च कर दिया। इसी प्रकार से ये हमारे पास वन थाउजेंड से सिक्स हंड्रेड खर्च किए हैं, ट्वेंटी फोर हंड्रेड से हमने फोर हंड्रेड खर्च किए हैं और थर्टी सिक्स हंड्रेड से हमने फाइव हंड्रेड खर्च किए। इन द सेम वे जैसे हमने ये तीन क्वेश्चन ऊपर करके दिखाए आपको, आप स्वयं करें। देखिएगा यहाँ पर कुछ डायग्राम गिवन है, उन्हें आपको डेसिमल में, फ्रैक्शन में और percentage में चेंज करके बताना। देखो किसी एक दो तीन चार पार्ट हैं, चार में से हमने एक से एडिट किया, तो इसका मतलब फ्रैक्शन में चेंज करना बहुत ही आसान है, वन अपॉन फोर हो गया। ठीक, और वन अपॉन फोर को अब हम किस में चेंज करेंगे, डेसिमल में। ठीक है, डेसिमल में चेंज करने का मतलब होता है हम यहाँ पर वन अपॉन फोर है, जैसे वन अपॉन फोर को डेसिमल में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, हमने कहा कि यहाँ पर फोर में किसका मल्टीप्लाई करते हैं, हंड्रेड हो जाए, तो सीधी सी बात है ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई करने पर ये हंड्रेड हो जाएगा। तो ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई वन के साथ करेंगे ट्वेंटी फाइव रहेगा और ये हो गया हमारा हंड्रेड, सीधा सीधा आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव percentage. इसी चीज़ को हम डेसिमल में चेंज करेंगे क्योंकि हमारे पास अपॉन में हंड्रेड है तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं, ये दो जीरो काटेंगे पॉइंट हमारा कहाँ आ जाएगा जीरो पॉइंट, हाँ ये तो डेसिमल में चेंज करना था, सॉरी यही हमारा डेसिमल में, तो डेसिमल में चेंज हो गया जीरो पॉइंट टू फाइव और percentage में चेंज हो गया यहीं से ट्वेंटी फाइव परसेंट, भाई ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड तो ट्वेंटी फाइव परसेंट हो गया। डेसिमल में चेंज करना चाहो तो दो जीरो काट के आफ्टर पॉइंट टू डिजिट हमारे आ जाएंगे। अब यहाँ पर भी देखिए one two three four, four equal part हमने यहाँ भी किए, तो सबसे पहले हम इसकी फ्रैक्शन लिखेंगे, यहाँ भी उतना ही आएगा, ठीक। डेसिमल में चेंज करेंगे सेम वे डेसिमल में भी चेंज करना है, यहाँ पर जीरो पॉइंट टू फाइव आएगा और percentage में इसी को percentage लिख देंगे ट्वेंटी फाइव। यहाँ पर देखिएगा कितने पार्ट किए, वन टू थ्री फोर फाइव, लेकिन इक्वल पार्ट में ये नहीं है, ये इक्वल पार्ट में नहीं है। इस तरीके से ये दोनों पार्ट छोटे छोटे और ये जो शेडेड रीजन वाले हैं कलर किए हैं वो बिग पार्ट दोनों ही दिखाई दे रहे हैं। तो अगर हम इस प्रकार से ये कर देते हैं तो ये बराबर बराबर भी नहीं होंगे। अब इसको इसी प्रकार से मान के चलना पड़ेगा, ये फाइव इक्वल पार्ट्स हैं तो इसकी फ्रैक्शन तो बन जाएगी हमारी। हम्म, इसमें देखिएगा, इसमें थोड़ा हमने गलत पढ़ा दिया आपको है, यहाँ पर हमने अनशेडेड रीजन का निकाला, हमें शेडेड रीजन का करना है, one two three shaded region थे तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन फोर, और थ्री अपॉन फोर को जब हम percentage में चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा सेवेंटी फाइव परसेंट और यही हो जाएगा पॉइंट सेवन फाइव, वन को समझ के ही हमने वहाँ कर दिया है। यहाँ पर देखिएगा हमारे शेडेड दो हैं और total one two three four five है, that is fraction अगर लिखना चाहेंगे तो टू अपॉन फाइव हो जाएगा, ठीक। अब डेसिमल में चेंज करने के लिए टू अपॉन फाइव, अब यहाँ पर हंड्रेड करना चाहते हैं हम तो हंड्रेड करने के लिए हंड्रेड इसलिए कर रहे हैं तो हमारा डेसिमल और फ्रैक्शन percentage दोनों एक साथ चेंज हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी, फाइव में ट्वेंटी का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सीधा सीधा हंड्रेड, ट्वेंटी टू या फोर्टी और ये हो गया हमारा हंड्रेड। Percentage डेसिमल में चेंज करने के लिए ये सीधा सीधा हमारा आ गया फोर जीरो, ठीक है। और percentage चेंज करने आ जाए यही आपका फोर्टी अपॉन हंड्रेड है, इसी को लिख देंगे हम फोर्टी परसेंट। इसमें देखिएगा one two three four five six seven eight given है, टोटल एट गिवन है और एट में से हमने फोर को शेडेड किया है तो ये हो गया हमारा four upon eight. Four upon eight को अगर आप करना चाहें तो इसे वन अपॉन टू भी लिख सकते हैं, ठीक। तो वन अपॉन टू यानी टोटल अगर मान के चलें दो हिस्सों में अगर बांटें तो आधे को हमने कलर किया है, तो ये हो गया one upon two multiply by fifty multiply by fifty, that is fifty upon hundred.
अब डेसिमल में चेंज करना चाहो तो ये आ गया हमारा पॉइंट फाइव, और ये फिफ्टी अपॉन हंड्रेड को percentage में लिखने के लिए कर देंगे फिफ्टी परसेंट। आधे करिए, हमने भले गिनती में चार किए हैं, आठ में आठ में से अगर आप चार खर्च कर रहे हैं तो आधे खर्च कर रहे हैं, फिफ्टी परसेंट का मतलब ये होता है आधा। तो इस प्रकार से आपके पास अभी दो डायग्राम और बचे हैं, इनमें आप अपना स्वयं का दिमाग लगाएंगे। समझते हैं। क्वेश्चन गिवन है हमको, total population of a village Bishambarpur is one thousand, in which twenty five percent of people are in government job. Find out the total number of people in government job. अब किसी गांव में वन थाउजेंड जनसंख्या है, जो लोगों की गिनती है वो वन थाउजेंड है, उसमें से ट्वेंटी फाइव परसेंट लोग गवर्नमेंट जॉब में हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट लोग गवर्नमेंट जॉब में हैं, लेकिन आप बताइएगा कितने लोग गवर्नमेंट जॉब में हैं। तो number of people in government job या number of population of government job. तो आप यहाँ पर ये लिखिएगा number of people in government job are, तो इतनी लैंग्वेज पहले लिखेंगे, number of people in government job are. हमारे पास टोटल पॉपुलेशन कितनी थी वन थाउजेंड, इसके कितने percentage लोग गवर्नमेंट जॉब में ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो इसी का हमें ट्वेंटी फाइव परसेंट फाइंड करना है। ट्वेंटी फाइव परसेंट को ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड लिखा जा सकता है। अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो जाएंगे, यहाँ पर हमारा बचेगा टेन और यहाँ बचेगा ट्वेंटी फाइव, मल्टीप्लाई बाई करने के बाद हमारे पास टू हंड्रेड फिफ्टी आ जाएगी। दो सौ पचास लोग ऐसे हैं जो गवर्नमेंट जॉब में हैं। सीधी सी बात है, चौथा भाग पच्चीस परसेंट का मतलब होता है किसी भी चीज़ का फोर्थ पार्ट, और वन थाउजेंड का फोर्थ पार्ट टू हंड्रेड फिफ्टी होता है। इसी प्रकार से हमको नेक्स्ट गिवन है, there is a twenty percent discount on a purchase of a article from a Gangotri Bazaar. अगर गंगोत्री बाजार से आप किसी चीज़ को खरीदते हैं, आर्टिकल मीन्स होता कोई भी सामान, डिस्काउंट मतलब आपको छूट मिलती है, परचेज मीन्स होता खरीदना। अगर गंगोत्री बाजार से किसी चीज़ को आप खरीदते हैं तो आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। How much discount will you get on purchase. अब आप बताइएगा कितनी आपको छूट मिल जाएगी अगर आप छः सौ रुपये का कोई सामान वहाँ से खरीदते हैं। तो हम यहाँ लिखेंगे discount is equal to discount is equal to six hundred की हमने परचेजिंग की है, डिस्काउंट हमको मिला ट्वेंटी परसेंट यानी ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड। केवल इसका सॉल्यूशन ही आपका जवाब हो जाएगा। ये बचेगा हमारा six multiply by twenty that is एक सौ बीस रुपये। आपको जब छः सौ रुपये का सामान, छः सौ रुपये का सामान खरीदना, एक तो बीस परसेंट की आपको डिडक्शन मिल जाएगा, तो फाइनली आपको जो पे करना पड़ेगा वो वहाँ पर एक सौ बीस रुपये छः सौ कम कर देंगे तो चार सौ अस्सी रुपये आप वहाँ पर पे कर दीजिएगा और आपको यह सामान छः सौ रुपये वाला मिल जाएगा। डिडक्शन का मतलब होता है मोल भाव कर लिया आपने, छः सौ रुपये की चीज़ को चार सौ अस्सी में खरीद रहा है, एक सौ बीस का आपने मोल भाव कर लिया। समझते हैं लास्ट टू क्वेश्चन, और लास्ट टू क्वेश्चन इस प्रकार से, there were forty student in a class five of primary school, यानी ऐसे मान के चलिए आप ही class 5 के किसी प्राइमरी स्कूल के स्टूडेंट हैं, आदर्श नगर, ठीक है, स्कूल कहाँ है आदर्श नगर में, जिसमें फोर्टी स्टूडेंट हैं, चालीस विद्यार्थी हैं आपके क्लास में।
Annual exam 10% student passed with the first division. अब जब वार्षिक एनुअल एग्जाम मीन्स होती है वार्षिक परीक्षा, उसमें 10% स्टूडेंट ने तो फर्स्ट पोजीशन लाई, यानी प्रथम नंबर फर्स्ट आए। 60% स्टूडेंट सेकंड डिवीजन पास हुए हैं और 25% स्टूडेंट थर्ड डिवीजन पास हुए हैं। तो फिर ये पूछा जा रहा how many student failed in the examination, फिर कितने फेल हो गए। अब देखिएगा कंपटीशन में भी इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, तो हमें करना क्या, देखो हमारे पास टोटल एग्जाम में पास होने वाले कितने हैं। अगर हम 40 की बात करें तो इसका मतलब है 100%। अगर 40 के 40 बच्चे पास हो जाते तो हमारा मतलब था कि 100% स्टूडेंट पास हो गए। लेकिन हमारे पास पास हुए कितने, डिवीजन कोई भी हुई उससे कोई मतलब नहीं हमें। 10% यहाँ पर पास हुए हैं, यानी 10 और 60 यहाँ पर पास हुए और 25 यहाँ पर पास हुए हैं, तो फाइनली कितने हमारे पास हो गए, ये हो गए हमारे थर्टी, अ, नहीं, 95 स्टूडेंट। ये हो गए 70 प्लस, अ, 25, यानी 95% स्टूडेंट हमारे पास हो गए। तो फिर फेल कितने परसेंट हुए, यहाँ से हमारी फेलिंग की percentage निकल आई, जो फेल स्टूडेंट है उनकी percentage निकल आएगी। अब आप 100 से जब 95 को, अ, माइनस करेंगे, देखो लो, अ, percentage of fail student, percentage of 100 में से आपको 95 को जब माइनस कर देंगे तो निकलेगा जाकर के 5%, यानी टोटल में से 5% स्टूडेंट फेल हुए हैं। यानी 100 स्टूडेंट अगर एग्जाम में बैठे होते तो 5 स्टूडेंट फेल हो जाते और 95 पास हो जाते। तो फिर कितने स्टूडेंट फेल हुए हैं, दैट इज टोटल स्टूडेंट हमारे 40 थे, 40 का आप 5% निकाल लीजिएगा। हमें फेल बताने तो फेल की percentage निकालें, नहीं तो पास की percentage निकालते तो बड़ा हो जाता, तब टोटल में से हम 100 से घटाते जाके तब बता पाते। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया और फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, टू से फोर कैंसिल हो गया, यानी फाइनली 2। यानी कुल मिलाकर के 2 स्टूडेंट ऐसे हैं जो एग्जाम में फेल हुए, यानी रिजल्ट तो स्कूल का कुल मिला के अच्छा रहा है। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को किया जा सकता है। देखिए हमने पासिंग की percentage का एडिशन किया, 100 से कम करके फेल वाले स्टूडेंट की percentage निकाली और टोटल में से फेल स्टूडेंट की संख्या को बताया। लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन ये कि Animesh was present for 198 days out of 200 days in the school. अपने स्कूल की 200 दिन की पढ़ाई में एक लड़का 198 डेज प्रेजेंट रहा, यानी 2 दिन की मात्र उसकी एब्सेंट रही है। 200 में से देखिएगा ये 200 दिन की स्कूल की पढ़ाई थी और उसे 198 डेज तक प्रेजेंट रहा है, ये प्रेजेंट लिखा हुआ है, केवल 2 दिन एब्सेंट रहा। ठीक है, तो find out the percentage of his attendance in the school. तो उससे ये 198 डेज जो प्रेजेंट रहा तो इसकी को percentage में चेंज करने के लिए कहा गया। तो देखिएगा इसकी percentage यानी, अ, Percentage ऑफ प्रेजेंट, ये प्रेजेंट की percentage आपको लिखनी है, तो डायरेक्टली आप लिख दीजिएगा present percent is equal to, हमारे पास कितना था स्कूल का जो खुलने के दिन थे वो 200 थे, और हम कितने दिन स्कूल गए 198, या इसे मान के चलिए आपके पास 200 रुपये हैं, आपने 198 खर्च कर लिए, जब 200 थे 198 खर्च किए, मान लीजिए आपके पास 100 होते तो कितना खर्च करते, ये टू जीरो से ये टू जीरो कैंसिल आउट हो गई, हमारे पास केवल बचा 198 upon two, that is finally आ गया 99%, यानी 99% डेज वो है स्कूल में प्रेजेंट रहा है। तो देखिएगा ये क्लास लंबा हो गया क्योंकि इसमें काफ़ी कुछ मैटर गिवन था, हर प्रकार के percentage से रिलेटेड क्वेश्चन थे, हमने आपको समझाने की कोशिश की, आशा करता हूँ आपने समझ पाए होंगे। इस क्लास में इतना ही, दैट्स ऑल।